The dogs bark to get attention अच्छा वो जिन्हों ने just एक अपना इंटरेट पर opinion डिया है वो वो कुटे हो गए हैं क्यूं? क्यूंकि उनके subscribers कम है वो irrelevant हैं, क्ते हैं क्यूंकि उनके subscribers कम है लेकिन प्लीज मैं चवल हूँ, मैं बगरत हूँ, मैं चूतिया हूँ लेकिन ये सारी बाते मेरे सब्सक्राइबर्स के पीछे चुप सकती है मैं फ्रॉंड हूँ लेकिन मेरे सब्सक्राइबर्स भी है और वो सारे कुटे हो गए है क्योंकि अनके सब्सक्राइबर्स कम है शामिचरीस मेरी बात सुट कुटे वो नहीं है कुटा तू है अपनी मम्मी को बोल के तुझे कॉम प्लैन प्लाए ये वो मीम है जिसका इसने रंडी रोना लगाया वै बहुत ही ओफेंसिव मीम है थ्रेटरिनिंग और 10-15 लोग तो वैसी भ्योश हो गया मीम देखके एक ये मीम है ना कोई गाली है ना कोई ओफेंसिव बात है क्या कहता है एक ये वीडियो मीम बस इसके आगे कुछ नहीं है इसके पीछे कुछ नहीं है ना कोई गाली ना कोई जुगत ना इसकी बेहन ना इसकी फैमली क्या कहते ये स्कैम, इबलीस इसे ओफेंसिव नहीं कहते मैं बताता हूँ ओफेंसिव कहते किसको है ये थी ओफेंसिव मीम ये पढले बांदे अपने कल को काम आएगी ये मैडम फ्रॉगी इसको मैंने हार ली अपनी वीडियो में मू लगाया हुने लेकिन फिर भी इसको पता नहीं इन्वाल्व होने का इतना शौक है इस फ्रॉगी के टॉपिक पर ही रहते वे न ये एक बड़ाई अच्छा तरीका हुआ करता है अपने आग को प्रोटेक करने का या ओवर अपने आग को कवर करने का लेकिन फिर ये आगी इस औरत ने जितनी हिजाब की मा भेन एक करके मिस यूज करके इंसल्ट किया न यकीन करो इतना काफिर भी नी करता हूँ न हिप हॉप, म्यूजिक, रैपिंग, डांसिंग शुरू की विए हिजाब पहन के पाकिस्तानी सोशल मीडिया स्थ., ये लो ये लो ये लो ट्रौफी रक लो मेरी तरस से अच्छा पठा betr फेने स्क्रीम भी रखला है, ये लो, ये तेल की बोतल भी रखलो, तू ही तो है जो हिजाब की इंसल्ट नहीं करता, तू ही तो है जो जूट नहीं बोलता, तू ही तो है, तू ही तो है जो छोटे यूट्यूबर्स को कुटा नहीं बोलता, तू ही तो है, ये लो, ये तेल की बहुत लेको रखो ताकि यह जितनी भी ट्रॉफिया है ना अपनी डूई में लेने में तुझे सानी होगी अज़ादी कालना